NRC वो CA के समर्थन में बीते 23 जनवरी के निकाली गई जुलूस में हुए कारयता पूर्ण वार्दाथ से पूरे जिले की स्थिती काफी तनापून वटर क्राफ का महल उत्पन हो गया था जिले की स्थिति को देखते वे ततकाल जिले प्रशाशन की और से पूरे जिले में कर्फ्यू लगा दिया गया था जिले में कर्फ्यू लगने के बाद आमजन जीवन अस्त वेस्त हो गया था लोगराशन पानी के लिए काफी मसकत उठाते दिखाई दे रेते इसी भी जीले के आलाधी कारियों द्वारा छेत्र की स्तिती वस्तु का समिक्षा करने के बाद बीच-पीच में लोगों के आव्यशक्ता को पूरी करने के उदेशे से कर्फियों में धील दिया जातारा लोग राशन पानी की उपलबदता के लिए जिला प्रशाशन द्वारा दी गई समय सीमा पर वेवेस्ता करते दिखाई दिये बंद को लेकर किसको प्रखन विकास पताधिकारी सरमजिस्ट्रेट इंचार संदीब भगत ने कहा कि पूर्व के दिनों के उपैक्षा बंद के आतिवे दिन किसको प्रखन शेतर की स्तिती सामने उन्होंने कहा कि बंद को लेकर पूरे प्रखन शेतर में एहतियात बढ़ता जा रहा है बीडियो सरमजिस्ट्रेट इंचार संदीब भगत ने कहा कि कहीं से किसी तरह की विवात की सूचन नहीं है जल्धी स्तिती सामने होने के आसार है उन्होंने ये भी कहा कि जिला के वर्य पताधिकारी पूरे स्तिती वस्तू पर नजर बनाये हुए और जिले की अर्थ विवस्ता को पलट कर लाने का प्रयास जारी है ख़वर 365 न्यूस के लिए लोहर दग्गा से अमर गोश्वामी के साथ किसको से खुशन अंसारी की रिपोर्ट हाँ जी ताइस के बाद जैसे आपको गयात है कि पूरे जिले में इस्तिती तनावपून थी लेकिन मैं आपको बतला हूँ कि हमारे परखंड में किसको परखंड में कुछ विसा इस्तिती नहीं है कि फिर भी एतियातन समय समय पे कर्फ्यू में धील दी जाती रही है जैसे आज की बात करें तो नव बजे से बारा बजे और दो बजे से पांच बे तक कर्फ्यू में धील दी गई है और कहीं से किसी परकार की घटना या फिर किसी परकार की आप जयनी हो या तो फिर और दूसरे की कुछ वपरदा उसके कोई सुचना हमारे किसको परकाण में नहीं कब तक जिल्य के सासफ़त बलावकस्तर प Earthba इस्तिति समान्य होने की समभावन है और इसमें तो इस पास कहां नहीं जा सकता है लेकिन जिल्य के वर्यवीलाज़ी कारी इसमेन सत्त नगरानी रखे वाए है जैसे ही इस्तिती लगता है कि शमान ने हो जा रही है तो फिर कर्फ्यू में ढिल देदी है